कि आज NTA ने खुद मायने सुप्रिम कोड के सामने माना कि जो उन्होंने ग्रेस नंबर दिये थे उससे बच्चों मेंटे सैटिस्फेक्शन हुआ, बच्चे प्रोटेस्ट पे आए, कहीने कहीनोंने माना कि पहले कभी ऐसा नहीं है, पहली बार किया है, तो उन्होंने माना कि और मानी सुप्रिम कोड ने भी अगरी किया है, कि जिन बच्चों को ग्रेस नंबर मिलेते हैं 1563, उन बच्चों का या तो री एक्जाम हो जाए, जो कि इन्होंने डेट दे दिये है कि अप्रोक्सिमेटली 23 जून को, या तो वो बच्चे अपने बिना ग्रेस के जो नंबर हैं, तीन पॉइंट्स है मेरे, सबसे पहला पॉइंट यह है कि आज एंटिये 7-8 दिन बाद आके मानी सुप्रीम कोड सामने खुद एगरी करता है, कि ग्रेस वाला जो पूरा हमने किया है, यह गलत है, इसको हटा देते हैं, कहीं ना कहीं एगरी किया, सवाल यह उठता है, ग्रेस देके क्या उन्होंने खुद बताया था, नहीं बताया था, जब हमने 719 स्कोर पकड़ा 720 तब बताना, तो क्या NTA और भी ऐसे बहुत चीज़े करता है, जो हमें पता नहीं चलती, क्या और डिस्परेंसीज है, जो एक बार हमें अंदर गुसके देखनी चाहिए, यह तो पकड़ा गया, 719, 720 से क्या, ऐसे और भी मामले हो सकते हैं, तो कहीं ना कि इंट्रस्ट का इश्यो है, दूसरे बात, उन्हीं बच्चों को ग्रेस मिला था, और उन्हीं को री एक्जाम के उपरचुनिटी मिल रही है, जो माननी हाई कोड पहुचे थे एक्जाम के पे ने, उस पे सुनवाई होती रहेगी, और आज माननी हाई सुप्रिंग कोड में जजेस ने खुट बोला, कि मान लेते हैं काउंसलिंग हो गई, मान लेते हैं अड्मिशन भी हो गया, और तब कुछ प्रूफ होता है, तो वी हावाल दपार्स, तो रिबर्ट अबर्ट अ नेगल